SHRI education.
नमस्कार दोस्तों, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का SHRI education की तरफ से और मेरा नाम है रवि। तो दोस्तों, आज का जो हमारा ये वीडियो है ये आधुनिक भारत का इतिहास का पार्ट है। जैसा कि आप जानते हैं, आधुनिक भारत का इतिहास पूरी सीरीज़ हमने आपको पढ़ाया हुआ है, मगर उसके बीच में जो प्रमुख घटनाएं हैं उनके भी उनके बारे में हमें डिटेल में एनालिसिस उनका करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट घटनाएं हैं। upsc के लेवल की बात करें या स्टेट पीसीएस की बात करें, ये घटनाएं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी। उनमें से जो हमारे all important acts in India before independent जो थे, स्वतंत्र भारत, भारत के स्वतंत्र से पहले जितने भी एक्ट आए थे उनके बारे में आपको डिटेल में जानना ज़रूरी है। जैसा कि हमने आपको पूरी सीरीज़ बताया था, आधुनिक भारत के इतिहास की पूरी सीरीज़ आपको पढ़ाया था, ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता कि जब हम पढ़ा रहे हों उसी दौरान उन एक्ट के बारे में पूरा पढ़ाया जाए, इससे कन्फ्यूज़न क्रिएट होता है। इसलिए हमने आपको पहले ही बता दिया था, जो आपके लिए ज़रूरी था वो हमने आपको पूरी बता दी, कहानी आपको पूरी समझ में आ गई होगी। मगर मैं आपको वो जो एक्ट थे उनके बारे में चुन चुन के चीज़ें बताऊंगा। ये एक्ट की सीरीज़ पूरी ख़त्म हो जाएगी, उसके बारे में जो और इम्पोर्टेंट घटनाएं थी उनके बारे में हम देखेंगे। इस तरीके से आप आधुनिक भारत का इतिहास जो है बहुत ही डीपली आप पढ़ पाएंगे। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपने हमारे जो आधुनिक भारत के इतिहास की पूरी सीरीज़ देखी होगी। अगर नहीं देखी तो मैं इस डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, या हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, आपको आधुनिक भारत का इतिहास सब मिल जाएगा। प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और जियोग्राफी भी सब मिल जाएगा, सभी जो सब्जेक्ट मिल जाएंगे इसमें। तो आज के इस वीडियो में हम all important act in India before independent का ये पहला पार्ट है। इसमें हम देखेंगे Regulating Act. जो Regulating Act आया था 1773 का Regulating Act आया था, उसके बारे में हम पहले यहाँ पे देखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही सिंपल है और बहुत ही इंटरेस्टिंग है, तो ये ध्यान से देखते रहिए पूरी सीरीज। तो देखिए, जो Regulating Act था ये 1773 का जो Regulating Act था, ये सबसे पहले जान लीजिए 1773 में लगा था, ठीक है। तो यह ब्रिटिश सरकार के द्वारा उठाया गया पहला ऐसा कदम था जिसके अंतर्गत ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्य को नियमित और नियंत्रित कर दिया गया, ठीक है। इससे पहले जो सब कुछ जो थी वो ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में था, मगर इस एक्ट के द्वारा, ये नाम ही देखिए लग रहा है Regulating Act, तो Regulating Act क्या था कि ये ऐसा पहली बार हुआ था कि ब्रिटिश सरकार ने एकदम बहुत ही ज़ोरों शोरों से नियंत्रण अपने हाथ में कर लिया था ईस्ट इंडिया कंपनी का, जो जो था वो अपने नियंत्रण में कर लिया था। ठीक है, इससे पहले कुछ मतलब नहीं था, मगर इससे पहले भी सत्रह सौ सड़सठ में, 1767 में उसने हस्तक्षेप किया था। ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्य के मामले में ब्रिटिश सरकार ने हस्तक्षेप किया था। तो उसने क्या किया था, उसने उसमें सेवनटीन सिक्सटी सेवन में ये किया था कि जो 40 लाख पाउंड की जो वार्षिक आय आती थी ईस्ट इंडिया कंपनी पे, वो ब्रिटिश सरकार ने कहा कि 10% उनका भी हिस्सा है। तो अगर ये बहुत कम चांस है कि आपसे पूछा जाए कि पहली बार कब हस्तक्षेप किया था, तो याद रखिए सिक्सटीन सेवनटीन सिक्सटी सेवन में 40 लाख की जो वार्षिक आय हुई थी ईस्ट इंडिया कंपनी की भारत से, उसमें से 10% की हिस्सेदारी मांगी थी। उससे पहले कुछ उनको मतलब नहीं होता था ब्रिटिश सरकार को कुछ भी करे, मगर उन्होंने देखा कि ये कंडीशन ऐसी हो चुकी है क्योंकि अब प्लासी की लड़ाई जीत चुके हैं और बक्सर का युद्ध जीत चुके हैं। तो इस मतलब आगे पढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूँ 1773 से पहले की कंडीशन क्या थी, आपको समझ में आ गया होगा। वैसे हमने जो पूरी सीरीज़ उसमें आपको बताया होगा, वो आपने पढ़ा होगा, समझ में आ होगा, फिर भी मैं थोड़ा रिपीट करता हूँ। देखिए 1773 से पहले क्या परिस्थिति आपको ये मालूम है कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो प्लासी की लड़ाई और बक्सर का युद्ध जीत चुकी है। 1764 में ये बक्सर का युद्ध हुआ था आपका, और सत्रह सौ सत्तावन में आपकी लड़ाई हुई थी प्लासी की। इसके बाद सब कुछ जो है पूरा बंगाल, उड़ीसा, बिहार लगभग आप कह सकते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में आ गया था। तो उसके बाद हुआ क्या था कि कोई भी रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन नहीं था, नियम जो भी कोई कानून नहीं ऐसे थे रिटर्न, वैसे ही अपनी मर्जी से वो चलाते थे। और जो ईस्ट इंडिया कंपनी को उस समय जो संभाल रही थी ना, ईस्ट इंडिया कंपनी को 1773 से पहले कौन संभाल रहा था ये भी इम्पोर्टेंट है। तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर, 24 सदस्यों की एक टीम थी जिसे कोर्ट ऑफ डायरेक्टर कहा जाता था, हिंदी में संचालक मंडल कहा जाता था। इसको क्या कहा जाता था, संचालक मंडन मंडल कहा जाता था। वो संभालती थी ईस्ट इंडिया कंपनी के पूरे कार्यभार को। अब ये क्वेश्चन भी है कि ये चुनते कैसे थे कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को, 24 मेंबर की जो टीम थी ये कौन चुनता था? ये वो लोग चुनते थे जिनका ईस्ट इंडिया कंपनी में वो स्टेक होल्डर थे, जो ईस्ट इंडिया कंपनी में पार्टनर थे वो लोग चुनते थे। ठीक है, अंशधारी जो थे, अंशधारी आप कह सकते हैं, ठीक है, स्टेक होल्डर जो थे वो चुनते थे और ये पूरा संभालती थी। अब आपको मालूम होगा कि ये बक्सर के युद्ध के बाद जो बंगाल का गवर्नर आ गया था जिसका नाम था रॉबर्ट क्लाइव, जिसका नाम था रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव ने क्या किया था दोस्तों, उसने 1765 से लेकर सत्रह तक, सात सालों तक द्वैध शासन प्रणाली चलाई। द्वैध शासन प्रणाली में क्या होता था कि जितने भी पैसों के मामले में थे, जो राजस्व मतलब वो कर लेना होता था, इधर उधर से पैसे वो वसूलने थे, वो का वो पूरा अधिकार तो अपने अंडर में कर लिया, जबकि प्रशासनिक अधिकार जो है वो नवाबों को दे दिया। तो ऐसे ऐसे ये चलता रहा सब। तो इन इस सात साल के अंतर्गत, इस सात साल के अंतर्गत अब आप जान ले हैं कि मतलब कर जो वसूलने हैं वो अंग्रेज़ों के हाथ में है, तो क्या-क्या हो सकता है। तो इन सात सालों में ऐसी कंडीशन आई कि किसानों का इतना उत्पीड़न किया गया, अत्यधिक उनसे मतलब कर लिए गए, अपनी मर्जी से कर लूटे गए। और उस टाइम कंपनी के बीच में भ्रष्टाचार अपनी चरम सीमा पे था, इतना ज़्यादा भ्रष्टाचार हो गया था क्योंकि वो उपहार के नाम पर रिश्वत लेते थे, तो इतना ज़्यादा भ्रष्टाचार हो गया था कि आप सोच भी नहीं सकते। तो इतना ज़्यादा भ्रष्टाचार होने की वजह से जो कंपनी थी उसका दिवालिया होने वा-, घोषित होने वाला था, वो दिवालिया घोषित होने वाली थी, इतना बर्बाद हो गई थी कंपनी। तो उसके बाद आप जानते हैं वारन हेस्टिंग जो कि बंगाल का आखिरी गवर्नर था, बंगाल का आखिरी गवर्नर, और वही जब Regulating Act आएगा तो वो बन जाएगा बंगाल का पहला गवर्नर जनरल। तो अभी तो जब वो आया था तो वो बंगाल के गवर्नर की हैसियत से आया था। उसने इस Regulating Act से पहले ही 1772 में इस द्वैध शासन प्रणाली को ख़त्म कर दिया और सब कुछ ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में आ गया। और ये सब कंडीशन देखते हुए ब्रिटिश सरकार ने क्या किया कि भारत के अंदर जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, वो जो उसके अफेयर थे, उसके जो मामले थे, कानूनी मामले, उनके ऊपर एक कानून बनाने का निश्चय कर लिया ब्रिटिश सरकार ने। तो उसके तहत अब आएगा Regulating Act, जो कि 1773 में आया था, 1773 में आया था। ये आपको कंडीशन मालूम हो गई होगी कि 1773 के पहले क्या है। अब देखिए, अब हमने ये बता दिया कि अब नियमित और नियंत्रित होगी, इसका मतलब अब क्या आ गया, एक रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन आ गया, अब उस हिसाब से सब कुछ शासन चलेगा। अब देखिए, इसके द्वारा पहली बार कंपनी के प्रशासनिक और राजनीतिक कार्य को मान्यता मिली और इसके द्वारा भारत में केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी गई। याद रखिए, केंद्रीय शासन प्रणाली जो है आप सब जानते हैं कि केंद्र के हाथ में सब कुछ ताकत रहेगी, उसी तरीके से वहाँ भी हुआ। तो बंगाल के गवर्नर जनरल के अंडर में सभी जो बाकी प्रेसिडेंसी थी, जैसे मद्रास और बम्बई जो प्रेसिडेंसी थी, उसी के अंडर में आ जाएंगी। तो सब कुछ पावर कहाँ हो जाएगी, बंगाल में एज ए केंद्रीय प्रशासन हो जाएगा। ठीक है, आप समझ पा रहे हैं।
अब इस अधिनियम की विशेषता क्या थी, ये सबसे इम्पोर्टेंट है, इसके जो अंदर अंदर हुई थे वो सब मैं आपको बताऊंगा। इस अधिनियम द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर कहा जाने लग गया और उसकी सहायता के लिए एक चार सदस्यीय कार्यकारी परिषद का गठन किया गया। लॉर्ड वारेन हेस्टिंग बंगाल का पहला गवर्नर जनरल बना। ये तो हाईलाइट पॉइंट था, ये इसलिए हमने आपको बता दिया। आगे चल के मैं आपको बताऊंगा कि जो चार सदस्य थे उनका नाम क्या था, सब कुछ आपको बताऊंगा कैसे कैसे हुआ था। तो ये सबसे हाईलाइटेड पॉइंट था इस अधिनियम का, तो हमने सबसे पहले बता दिया। अब उसका देखिए, कंपनी के डायरेक्टरों, मतलब कंपनी के डायरेक्टरों मतलब समझ नहीं पा रहे हैं आपको, जो संचालक मंडल था चौबीस पहले थे नहीं, चौबीस लोगों की टीम थी जो पहले संभालती थी ईस्ट इंडिया कंपनी को, वो अब भी थी। तो कंपनी के जो डायरेक्टरों से कहा गया कि वे अब से राजस्व जो भी वसूल रहे हैं से संबंधित सभी मामले और दीवानी एवं सैन्य प्रशासन के संबंध में किए गए सभी प्रकार कार्यों, सभी प्रकार के कार्यों से सरकार को अवगत अवगत कराएंगे। मतलब जो भी कंपनी के डायरेक्टर जो भी निर्णय लेते हैं, जो भी कुछ करते हैं, वो सरकार को उन बताना ज़रूरी हो गया था। पहले कुछ नहीं था ऐसा, सब कुछ जो भी था ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए वो ये डायरेक्टर वाली टीम थी जो चौबीस सदस्यों वाली। अब देखिए, अब जो स्टेक होल्डर थे वो 500 पाउंड वाले भी थे, कुछ और पाउंड वाले भी होंगे, मगर जो पहले क्या होता था, जिनका मैक्सिमम जो 500 पाउंड ये थ्रेशोल्ड था कि 500 पाउंड से ज़्यादा जिन्होंने शेयर अपने ईस्ट इंडिया कंपनी में किए हैं, तो वो जो है वो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर की जो सदस्य का निर्वाचन करने के लिए वैलिड है, वो कर सकते हैं निर्वाचन। मगर अब क्या हुआ, 500 पाउंड से हटाकर अब क्या कर दिया गया, हज़ार पाउंड अंशधारियों, जो स्टेक होल्डर जो है जिनका हज़ार या हज़ार से ज़्यादा है, को संचालक चुनने का अधिकार दिया गया। जो संचालक मंडल थे, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर की टीम को कौन चुन सकेगा, वो चुन तो सकेंगे वही जो शेयर होल्डर हैं, जो स्टेक होल्डर हैं, मगर उनकी जो है हज़ार पाउंड से ज़्यादा वो होना चाहिए उनका जो शेयर है, ठीक है। उसका देखिए, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर का कार्यकाल चार वर्ष कर दिया गया और प्रति वर्ष उनमें से एक चौथाई सदस्य के स्थान पर नए सदस्यों के निर्वाचन की पद्धति अपनाई गई। हर साल एक चौथाई सदस्य हट जाएगा और दूसरा नया सदस्य आएगा।
बंगाल में एक प्रशासक मंडल गठित किया गया। ये वही घटना है जो कि गवर्नर जनरल की नियुक्ति होगी और चार उसके साथ जो सदस्य होंगे, ये वही है। बंगाल में एक प्रशासक मंडल गठित किया गया, प्रशासक मंडल गठित किया गया जिसमें गवर्नर जनरल तथा चार परिषद नियुक्त किए गए। समझ में आ रहे हैं? चार परिषद और गवर्नर जनरल को नियुक्त किया गया। ये पार्षद परिषद जो थे, पार्षद नागरिक तथा सैन्य प्रशासन से संबंधित थे। जो ये चार सदस्य थे ना, ये नाग, ये जो पार्षद नागरिक और सैन्य प्रशासन से संबंधित थे। इस मंडल में निर्णय बहुमत के आधार पर लिए जाते थे। इस अधिनियम द्वारा मंडल में वॉरेन हेस्टिंग को गवर्नर जनरल के रूप में तथा क्लेवरिंग, मांसल, बरवेल एवं फिलिप फ्रांसीसी को पार्षदों के रूप में नियुक्त किया गया। वारेन हेस्टिंग के साथ साथ जो चार सदस्य थे उनके नाम क्या है? क्लेवरिंग, मांसल, बरवेल तथा फिलिप फ्रांसीसी फ्रांसिस को पार्षद के रूप में नियुक्त किया गया। इन सभी का कार्यकाल पाँच वर्ष था। इन सभी का कार्यकाल जो था वो पाँच वर्ष था तथा कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स की सिफारिश पर केवल ब्रिटिश सम्राट द्वारा ही इन्हें हटाया जा सकता था। कोई भी इन्हें हटा नहीं सकता था, केवल ब्रिटिश सम्राट ही इनको हटा सकता था। मगर जो सिफारिश जो थी कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो चौबीस सदस्यों की टीम थी वो करती। बंगाल के गवर्नर को अब समस्त अंग्रेजी क्षेत्रों का गवर्नर कहा गया। ठीक है, परिषद गवर्नर जनरल को बंगाल में फोर्ट विलियम की प्रेसिडेंसी के असैनिक तथा सैनिक शासन का अधिकार दिया गया। कुछ विशेष मामलों में इसे बम्बई और मद्रास की जो प्रेसिडेंसियां थी उनका अधीक्षण भी करना था। तो ये सब आपको याद करना है। तो आगे देखिए, इस अधिनियम द्वारा ये बहुत इंपॉर्टेंट, सत्रह सौ चौहत्तर में एक उच्चतम को न्यायालय मतलब सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई सत्रह सौ चौहत्तर में इसी अधिनियम के द्वारा। कंपनी के सभी कार्यकर्ता इसके न्याय क्षेत्र में कर दिए गए। जो कंपनी के सभी कार्यकर्ता इसी के न्याय क्षेत्र, इस सुप्रीम कोर्ट के न्याय क्षेत्र में कर दिए गए। इस न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश तथा तीन अन्य न्यायाधीश थे। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, जो सबसे पहले इस सुप्रीम कोर्ट के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे उनका नाम है ये सर एलिजा एमपी को सुप्रीम कोर्ट का प्रथम मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया।
अब उच्चतम न्यायालय में अंग्रेज तथा भारतीय सभी न्याय की गुहार कर सकते थे। यहाँ इंग्लैंड में जो प्रचलित न्यायिक व्यवस्था है, जो न्यायिक कानून है, उसी के अनुसार यहाँ पे न्याय व्यवस्था थी जो ब्रिटिश में थी। न्यायालय को यह भी अधिकार था कि वह कंपनी तथा सम्राट की सेवा लगे व्यक्तियों के विरुद्ध मामले, कार्यवाही अथवा शिकायत की सुनवाई कर सकता था। ठीक है, उसका देखिए कानून बनाने का अधिकार जो है वो गवर्नर जनरल तथा उसकी परिषद को दे दिया गया, किंतु इन कानूनों को लागू करने से पूर्व भारतीय सचिव से अनुमति प्राप्त करना अनिवार्य था, अन्यथा नहीं हो पाता। कंपनी के कर्मचारी कंपनी के कर्मचारियों के निजी व्यापार को पूर्णतः प्रतिबंधित कर दिया गया। एक पॉइंट मैंने आपको बताना भूल गया कि 1773 से पहले वाली जो सिचुएशन थी वहाँ पे जो कंपनी के वो कार्यकर्ता थे, वो कर्मचारी थे, वो अपना पर्सनल व्यापार भी करते थे अपने आप को बढ़ाने के लिए। मगर 1773 Regulating Act के बाद ये पूरी तरीके से बंद कर दिया गया और उनकी वेतन में वृद्धि की गई और उपहार लेना होना सब बंद कर दिया, घूस भेंट आदि सबको मनाही हो गई, सख्त मनाही हो गई। ठीक है, अब ये हो गया। मगर उसके बाद इसमें थोड़ा सा संशोधन लाया गया सत्रह सौ इक्यासी में, मगर इसकी जो कमियां थी वो आगे पूरी की जाएंगी जब पिट का इंडिया एक्ट आएगा। ठीक है, जो पिट इंडिया एक्ट आएगा सत्रह सौ चौरासी में, तब इसकी कमियां पूरी की जाएंगी। मगर जो छोटी मोटी कमियां थी वो सत्रह सौ इक्यासी में कुछ संशोधन किए गए। वो संशोधन क्या थे? कलकत्ता स्थित जो उच्चतम न्यायालय के न्याय क्षेत्र को परिभाषित कर दिया गया, परिभाषित कर दिया गया कि जो उच्चतम न्यायालय का जो अधिकार क्षेत्र है, न्याय क्षेत्र है, यहीं यहीं तक सीमित होगा। उसके बाद राजस्व एकत्रित करने की व्यवस्था में कोई रुकावट ना डाली जाए। मतलब अब इस राजस्व एकत्रित करने में उच्चतम जो ये उच्चतम न्यायालय था, सुप्रीम कोर्ट था, ये भी कोई रुकावट नहीं डाल सकता था, इससे इसको बाहर कर दिया गया। कानून बनाते तथा उन्हें क्रियान्वयन करते समय भारतीयों के सामाजिक और धार्मिक रीति रिवाजों का सम्मान किया जाएगा। तो ये सत्रह सौ इक्यासी में कुछ संशोधन किए गए थे। मगर इसके बाद का जो वीडियो होगा वो पिट इंडिया एक्ट पे होगा, जो कि सत्रह सौ चौरासी में आया था। वो बेसिकली क्या था, जो सत्रह सौ तिहत्तर में Regulating Act था उसकी जो कमियों को ठीक करने के लिए वो आया था। तो आज के इस वीडियो में ये इतना ही। सत्रह सौ तिहत्तर के बारे में पूरी जानकारी आपको मैंने देने की कोशिश की है। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें। आप हमारे जो आधुनिक भारत के इतिहास वो ज़रूर देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी किताब को पढ़ने की आवश्यकता नहीं है अगर आप वो पढ़कर नोट्स बना लेते हैं। स्क्रीन पर आपके चार वीडियो आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। हम आपसे मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।